Hello everyone, this is Karan Singh and uh, you all are watching the K S classes. And आज की इस वीडियो में हम बेसिक इंग्लिश ग्रामर के सीरीज की नेक्स्ट वीडियो को देखेंगे, जिसमें हम Dummy It को डिस्कस करेंगे, the use of dummy it. So let's start. It is use to start the sentence only. So dummy जो It होता है, इसका जो यूज़ हम करते हैं केवल वाक्य को शुरू करने के लिए करते हैं। So it is called dummy, इसलिए इसे हम डमी यूज़ कहते हैं। जैसा कि अभी इससे पहले हम लोग पढ़ चुके हैं डमी देर का यूज़। डमी क्या होता है, डमी किस तरह का यूज़ होता है? एक ऐसा वर्ड जो सेंटेंस में यूज़ तो हो लेकिन उसका मतलब, उसका अर्थ उस सेंटेंस में ना हो, तो उस तरह के उस वर्ड के यूज़ को हम डमी यूज़ कहते हैं। तो इससे पहले एक डमी यूज़ हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, वो था डमी देयर। बट यहाँ पर हम लोग एक बार एक और डमी यूज़ पढ़ने जा रहे हैं, वो है Dummy It. तो अब इसका यूज़ कब कर, करेंगे और क्यों किया जाता है, इसको हम लोग इस यूज़ में देखेंगे। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। अब इसमें हम देखेंगे यूज़ ऑफ Dummy It. तो Dummy It का जो यूज़ होता है हम किस कंडीशन में करते हैं, क्यों किया जाता है, इसको जान लें। कह रहा है कि अ सेंटेंस विच इंडिकेट्स, एक ऐसा वाक्य जिसमें होता है, जिसमें क्या पाया जाता है जी, या जो बताता है, जिसमें डे हो, सॉरी डेट हो, तारीख की बात कर रहा हो, उस सेंटेंस में तारीख की बात हो रही हो, डेट हो, दिन, सॉरी डे हो, दिन की बात कर की जा रही हो, टाइम समय की बात की जा रही हो, मंथ महीने की बात की जा रही हो। तो ऐसा सेंटेंस जिसमें हम डेट, डे, टाइम, मंथ इन सब की बात करते हैं, उसको हम Dummy It से शुरू करते हैं। कुछ और है कॉन्सेप्ट, जैसे ईयर, वर्ष की बात हो, सीज़न ऋतु की बात हो, वेदर मौसम की बात हो, एंड सेइंग या फिर कहावतें, या इस तरह के वाक्य हो जिनमें क्या हो, कहावतें हों, तो ऐसे वाक्य को हम Dummy It की सहायता से ट्रांसलेट करते हैं, मीन्स इंग्लिश में बोलते हैं। उम्मीद करते हैं कि Dummy It का यूज़ कहाँ किया जाता है ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो Dummy It जो होता है वो ऐसे सेंटेंस को ट्रांसलेट या बोलने के लिए किया जाता है जिसमें तारीख, डेट की बात की गई हो, डे दिन की बात कही कही गई हो, टाइम समय की बात कही गई की गई हो, मंथ महीने की बात की गई हो, ईयर वर्ष की बात की गई हो, सीज़न ऋतु की बात की गई है हो, वेदर मौसम की बात की गई हो, एंड सेइंग या फिर कहावतें हो, तो ऐसे वाक्यों को हम Dummy It की सहायता से ट्रांसलेट करते हैं। और यहाँ पर इन वाक्यों में Dummy It का कोई अर्थ, कोई मीनिंग नहीं होता है, इसलिए इसको हम जो है Dummy It यूज़ के नाम से जानते हैं। ओके, सो कुछ एग्जांपल्स देखते हैं कि किस तरह से हम डेट की, डे की, टाइम की बात करेंगे, किस तरह के वाक्य होंगे। ध्यान से इस वाक्य को पढ़िए और समझिए कि क्या इसमें किस चीज़ की बात की जा रही है। कहा कहा जा रहा है कि कल पंद्रह अगस्त है, तो कहीं ना कहीं इसमें हम डेट की बा, डेट की बात कर रहे हैं। दूसरे वाक्य में कहा जा रहा है कि आज सोमवार नहीं है, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, डे, दिन की बात कर रहे हैं। दूसरे तीसरे एग्जाम्पल में देखिए कह रहा है कि पाँच बज रहा था, तो इसमें टाइम की बात हुई है। जून का महीना है, इसमें मंथ की बात की जा रही है। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे 2005 का वर्ष है, इसमें हम ईयर की बात कर रहे हैं। छठे को देखते हैं, वर्षा का महीना है, ठीक है, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, सीज़न की बात कर रहे हैं। आज बहुत ठंडी है, तो इसमें हम वेदर की बात कर रहे हैं, मौसम की बात कर रहे हैं। मरना आसान होता है, कहीं ना कहीं एक तरह की सेइंग सेंटेंस है, कहे जाने वाले वाक्य हैं। जीना बहुत कठिन होता है या कठिन है, ये भी कहे जाने वाले वाक्य। तो इन सभी वाक्यों को हम Dummy It की सहायता से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे और बोलेंगे। उम्मीद करते हैं कि Dummy It को ट्रांसलेट, Dummy It किन वाक्यों को ट्रांसलेट करने के लिए यूज़ होता है, जिसमें हम डेट की बात करते हैं, जिसमें हम डे की बात करें, जिन सेंटेंस में हम टाइम की बात करें, जिन सेंटेंस में हम मंथ की बात करें, जिस सेंटेंस में ईयर्स की बात की जाए या फिर सीज़न की बात की जाए या फिर वेदर की बात की जाए या फिर सेइंग्स की बात की जाए, सेइंग सेंटेंसेस की बात की जाए, ऐसे वाक्यों को हम It की सहायता से बोलते हैं और लिखते हैं। आइए अब देखें कि इसमें जो Dummy It होता है उसमें यूज़ ऑफ हेल्पिंग वर्ब्स, इसमें सहायक क्रिया कौन-कौन सी हम यूज़ करते हैं। तो देखिए इसमें तीन हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ होती हैं। इज़ जो कि प्रेजेंट टेंस के लिए यूज़ होता है। प्रेजेंट टेंस की क्या पहचान होती है मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि जिन हिंदी वाक्यों के अंत में है, हूँ, हो इस तरह से शब्द आते हैं वो प्रेजेंट टेंस होता है। तो अगर प्रेजेंट टेंस है तो वहाँ पे आप इसका यूज़ करेंगे। वॉज का यूज़ पास्ट टेंस के लिए आप करेंगे। पास्ट टेंस में था, थी, थे, लास्ट सेंटेंस के लास्ट में, हिंदी सेंटेंस के लास्ट में कंपलसरी होता है तो वहाँ पे आप वॉज का यूज़ करेंगे एंड will be का यूज़ आप फ्यूचर टाइम के लिए करेंगे। जिन हिंदी वाक्यों के अंत में क्या हो, गागी गे हो और उनमें डेट टाइम इन सब की बात की जाए तो वहाँ पे It के साथ आप will be का यूज़ करेंगे। उम्मीद करते हैं कि किस तरह की हेल्पिंग वर्ब आप Dummy It में यूज़ करेंगे ये आपको क्लियर हो गया होगा। सो, इसका यूज़ एक बार फिर से देख लेते हैं। प्रेजेंट टेंस में होता है It के साथ, वॉज का यूज़ पास्ट में होता है It के साथ, एंड will be का यूज़ फ्यूचर में होता है It के साथ। ओके, सो It के साथ ये हेल्पिंग वर्ब यूज़ होती है according to tense. Okay, so आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखेंगे स्ट्रक्चर्स कि It को यूज़ करने का क्या स्ट्रक्चर है, अफर्मेटिव का, निगेटिव का, यस नो क्वेश्चन का और डब्ल्यू एच क्वेश्चंस का। तो सबसे पहले हम अफर्मेटिव के स्ट्रक्चर्स को देखेंगे, स्ट्रक्चर्स फॉर अफर्मेटिव सेंटेंसेस। तो सबसे पहले आप It का यूज़ करेंगे, It उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब तीनों में से कोई एक यूज़ होगी, वो टेंस डिसाइड करेगा कि इज़ होगा कि वॉज होगा कि आप वहाँ पे will be का यूज़ करेंगे। ये आपका टेंस डिसाइड करेगा, इसके बाद आपका अदर वर्ड यूज़ होगा। ओके, सो ये आपका क्या है, स्ट्रक्चर है किसके लिए, अफर्मेटिव सेंटेंस के लिए, सिंपल वा, वाक्य के लिए। सबसे पहले आप It यूज़ करेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे और फिर आप लास्ट में अदर वर्ड यूज़ करेंगे। आइए अब एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे पहले एग्जाम्पल्स में कहा जा रहा है कि कल पंद्रह अगस्त है, तो लास्ट में है, है तो ये प्रेजेंट टेंस का वाक्य हुआ। हम्म, तो क्या होगा, पहले हम It यूज़ करेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब is use करेंगे। अब क्या है, पंद्रह अगस्त, तो फिफ्टींथ अगस्त। अब कल की इंग्लिश होती है क्या, टुमारो। सो हम कहेंगे कल पंद्रह अगस्त है, तो हम इसे बोलेंगे it is fifteenth August tomorrow. Okay, उम्मीद करते हैं कि ये कैसे ट्रांसलेट हुआ ये क्लियर हो गया होगा आपको। दूसरे एग्जाम्पल्स को देखते हैं। कल बहुत ठंडी थी, तो इसे थी में है, लास्ट पास्ट है, तो होगा It वॉज बहुत ठंडी, वेरी कोल्ड, कल थी यस्टरडे। एक बात आप लोग ध्यान में रखिए कि जो टाइम डिनोटिंग जो वर्ड्स हैं, जैसे कि कल, कल, आज, ठीक है, इनको आप सबसे लास्ट में लिखो। सबसे कहाँ लिखो, सेंटेंस के, इंग्लिश सेंटेंस के सबसे लास्ट में लिखो। जैसे यहाँ पे टुमारो यूज़ हुआ है, यहाँ पे यस्टरडे यूज़ हुआ है, ठीक है। तीसरे एग्जाम्पल्स को देखते हैं। कल रविवार होगा, तो ये गागी के फ्यूचर में है, तो क्या बोलेंगे, It, और गागी में will be use होगा, It will be रविवार संडे आने वाला कल जो है होता है टुमारो होता है। तो क्या होगा, कल रविवार होगा, हम इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, it will be Sunday tomorrow. Okay, कुछ और एग्जाम्पल्स सॉरी, अब आगे स्ट्रक्चर्स की तरफ बढ़ते हैं, जो है कि स्ट्रक्चर्स फॉर निगेटिव सेंटेंसेस। तो निगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, नहीं शब्द आता है, और निगेटिव सेंटेंस में नहीं शब्द आता है, इसके लिए नो या फिर नॉट का हम यूज़ करते हैं। ये हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद यूज़ होता है। तो इस तरह से इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, It, हेल्पिंग वर्ब, नॉट और अदर वर्ड। ओके, सो ये आपको क्लियर है। आइए इसके बेस पे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे एज फर्स्ट कह रहा है कि आज सोमवार नहीं है, है में है तो इज़ लगेगा, It इज़ नॉट सोमवार मंडे टुडे। क्लियर, आज सोमवार नहीं है, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे It is not Monday today. दूसरे एग्जाम्पल्स को देखते हैं, कल वर्षा नहीं हो रही थी। ओके, तो थी है तो क्या होगा, वॉज का यूज होगा helping verb. So it was not, वर्षा होना कंटिन्यूटी है तो रेनिंग कर देंगे, और ये कल बीता हुआ कल है यस्टरडे। ओके, सो क्या हो जाएगा, It was not raining yesterday. कल वर्षा नहीं हो रही थी को हम क्या बोलेंगे, It was not raining yesterday. उम्मीद करते हैं कि ये कैसे कन्वर्ट हुआ, कैसे यहाँ पे It का यूज़ हुआ। देखिए यहाँ पे It, वैसे तो It का जो मीन्स होता है, अर्थ होता है, वो होता है यह, लेकिन कहीं पर भी किसी भी सेंट-, हिंदी सेंटेंस में यह का सेंस ना हो, नहीं है, फिर भी It का यूज़ हुआ है, और इसीलिए ये जो यूज़ है It का, ये कैसा यूज़ है, डमी है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा कि ये क्यों डमी यहाँ पे यूज़ हो रहा है और उसे हम क्यों डमी कहते हैं। आइए नेक्स्ट सेंटेंस को देखते हैं। ये निगेटिव का लास्ट सेंटेंस है, कह रहा है कि कल गर्मी नहीं होगी। तो ये फ्यूचर में है, फ्यूचर में है तो आप विल बी का यूज़ करेंगे। बट एक बात आपको ध्यान रखना है कि जब निगेटिव सेंटेंस हो तो विल और बी एक साथ नहीं लिखा जाएगा। वहाँ पे पहले आप विल यूज़ करेंगे, फिर नॉट यूज़ करेंगे, फिर बी यूज़ करेंगे। ओके, तो इन दोनों के बीच आप नॉट का यूज़ करेंगे। तो इस तरह से ये इस एग्जाम्पल जो है इसको इंग्लिश में हम कैसे बोलेंगे, कल गर्मी नहीं होगी, It will not be गर्मी हॉट, और आने वाले कल की बात कर रहा है तो आने वाले कल की इंग्लिश क्या होती है, टुमारो। ओके, तो कल गर्मी नहीं होगी, it will not be hot tomorrow. Okay, so this is your negative sentences and ये कैसे आपके कन्वर्ट uh, हुए हैं ये आपका क्लियर हो गया होगा। आइए अगले स्ट्रक्चर्स की तरफ देखते हैं। अगला जो स्ट्रक्चर है वो यस नो क्वेश्चंस का है। यस नो क्वेश्चंस क्या होता है, जो हिंदी में वाक्य शुरू होता है क्या से, और उसका जो आंसर होता है, उसका जो आंसर होता है वो येस में या फिर नो में दिया जा सकता है उस क्वेश्चन वर्ड का। इसलिए इसको क्या कहते हैं, क्वेश्चन यस नो क्वेश्चन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम कौन सा स्ट्रक्चर अप्लाई करेंगे? सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं, फिर It यूज़ करते हैं, फिर नॉट. अगर नॉट सेंटेंस में है तभी, नहीं तो हम अदर वर्ड पे लास्ट में ये इंट्रोगेटिव मार्क्स पे आते हैं। रिमेंबर कि जो क्या से शुरू वाक्य होता है, क्या की कोई इंग्लिश नहीं होती है, नहीं यूज़ की जाती है इस सेंटेंस में, केवल उस वाक्य को हम हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आप क्या करेंगे यहाँ पे क्या की इंग्लिश लिखेंगे। ठीक है, तो आइए एग्जाम्पल्स की आ, की सहायता से इसे समझते हैं। नंबर वन कह रहा कि क्या दस बज रहा है, तो कोई टाइम पूछ रहा है तो आप लास्ट में है है तो हेल्पिंग वर्ब हम क्या यूज़ करेंगे, इज़ यूज़ करेंगे। तो कह रहा है इज़, अब उसके बाद It, अब दस बज रहा है तो टेन ओ क्लॉक लास्ट में क्वेश्चन मार्क। ओके, तो अगर आपको कहना है क्या दस बज रहा है तो is it ten o'clock, क्या नौ बज रहा है is it nine o'clock, है ना, क्या आठ बज रहे हैं is it eight o'clock. तो इस तरह से आप अलग अलग सेंटेंस फॉर्म करके यस नो क्वेश्चन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, किसी से टाइम पूछ सकते हैं। अब दूसरे एग्जाम्पल्स को देखते हैं। क्या कल शुक्रवार था, पास्ट की बात कर रहा है, बीते हुए समय की बात कर रहा है, तो वॉज था के लिए तो वॉज यूज़ करेंगे, तो हेल्पिंग वर्ब बाहर हो जाएगी, वॉज It फ्राइडे, बीता हुआ कल है इसलिए यस्टरडे। क्या कल शुक्रवार था, वॉज It फ्राइडे यस्टरडे। क्या कल रविवार था, वॉज It संडे यस्टरडे। तो इस तरह से आप ढेरों सारे सेंटेंस अपने से बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, तीसरे एग्जाम्पल्स को भी देख लेते हैं। क्या कल ठंडी नहीं होगी, फ्यूचर में है तो विल का यूज़ होगा। जैसा कि हमने बताया कि अगर निगेटिव आएगा तो आप क्या करेंगे, विल को सॉरी will and not के बीच में क्या करेंगे, बी। मतलब कह सकते हैं कि जब भी आप बी का यूज़ करेंगे वो नॉट के बाद होगा। ठीक है, तो नॉट के बाद ही आपको बी का यूज़ करना है। तो इस तरह से इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन क्या होगा, विल It not be. क्योंकि देखिए नॉट नॉट जो होता है स्ट्रक्चर में बताया गया कि जो नॉट है वो जस्ट It के बाद आएगा। तो जब It के बाद हम नॉट का यूज़ करेंगे तो बी हम किसके बाद यूज़ करेंगे, नॉट के बाद यूज़ करेंगे। तो इस तरह से विल हमारा यहाँ पे विल हो जाएगा, ये हमारा It हो जाएगा, फिर हमारा नॉट होगा, फिर हमारा बी होगा। तो इस तरह से स्ट्रक्चर यहाँ पे इस सेंटेंस के लिए बनेगा। कौन से सेंटेंस नंबर थर्ड के लिए, क्या कल ठंडी नहीं होगी, तो will it will it not be cold, ठंडी कोल्ड, आने वाले कल की बात कर रहा है तो टुमारो। ओके, ये आपका क्या था, यस नो क्वेश्चन था। आइए अगले स्ट्रक्चर्स को देखते हैं। Structures for W H question. W H question क्या होता है? जब क्वेश्चन वर्ड वाक्य के बीच में पाया जाता है, हिंदी वाक्य के बीच में पाया जाता है, जैसे कब, कहाँ, क्यों, कैसे, ये सारे वाक्य, सो ये सारे शब्द जो होते हैं वाक्य के जब बीच में पाए जाते हैं तो उनको हम क्या करते हैं, डब्ल्यू एच क्वेश्चन कहते हैं। और इनका जो आंसर होता है हम यस में या फिर नो में नहीं दे सकते। ओके, इनका आंसर हमें कंप्लीट देना होता है। तो ऐसे वाक्यों के लिए हम कौन सा स्ट्रक्चर अप्लाई करते हैं? सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड लिखते हैं। क्वेश्चन वर्ड में मीन्स जो क्वेश्चन वर्ड होता है, जो प्रश्नवाचक शब्द होता है, जो वाक्य के बीच में, हिंदी वाक्य के बीच में आया होता है, उसको सबसे पहले हम लिखते हैं। ओके, फिर उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं अकॉर्डिंग टू टेंस। जैसा टेंस होता है प्रेजेंट के लिए, पास्ट के लिए, फ्यूचर के लिए अलग अलग हेल्पिंग वर्ब्स हैं जैसा कि बताया गया है। फिर उसके बाद हम It यूज़ करेंगे, फिर नॉट। अगर उस वाक्य में नॉट एक्सप्रेशन है तो ही आप नॉट यूज़ करेंगे, किसके बाद, It के बाद। और आप क्या करेंगे, फिर अदर वर्ड लिखेंगे, लास्ट में आप क्वेश्चन मार्क का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर आप अप्लाई करेंगे किसके लिए, डब्ल्यू एच क्वेश्चंस के लिए। उम्मीद करते हैं कि ये स्ट्रक्चर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आगे कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं इसके बेस पे, डब्ल्यू एच क्वेश्चन के बेस पे। पहला कर रहा है कि आज गर्मी क्यों है, तो क्यों बीच में आया है, सबसे पहले इसकी इंग्लिश होगी वाई। अब है, है लास्ट में तो हम is use करेंगे क्योंकि प्रेजेंट टेंस है। तो हेल्पिंग वो हमारी क्या हो जाएगी, वाई इज It. अब नॉट इसमें है नहीं तो हॉट हो जाएगा, गर्मी हॉट, और आज की इंग्लिश टुडे होती है। तो टाइम डिनोटिंग वर्ड्स हमेशा लास्ट में लिखा जाता है। तो आज गर्मी क्यों है, किस कोई प्रश्न पूछ रहा है किसी से, कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसे इंग्लिश में कैसे पूछेगा, why is it hot today, why is it hot today. Okay, अब दूसरे एग्जाम्पल्स को देखते हैं। कल वर्षा क्यों हो रही थी, पास्ट में है, पास्ट में हम हेल्पिंग वर्ब वॉज लगाएंगे। क्यों शब्द बीच में पाया गया है, ये जो वर्ड्स है क्वेश्चन वर्ड बीच में पाया गया है, इसकी इंग्लिश सबसे पहले होती है। क्यों की इंग्लिश क्या होती है, वाई, और था के लिए हम लगाएंगे वॉज, फिर हमारा It है। अब वर्षा होना कंटिन्यूटी की बात करें तो रेनिंग, अब बीता हुआ कल है तो ये हो जाएगा यस्टरडे। तो इस तरह से क्या हो जाएगा हमारा सेंटेंस कि कल वर्षा क्यों हो रही थी, why was it raining yesterday. ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा ये उम्मीद करते हैं। आगे का एग्जाम्पल्स देखते हैं। कह रहा है कि कल ठंडी क्यों नहीं होगी। ओके, तो अब देखिए इसमें क्या है कि क्यों है, नहीं भी है और होगी भी है। तो क्यों की इंग्लिश सबसे पहले होगी वाई।
अब हमें हेल्पिंग वर्ब will का यूज़ करना है, विल और बी का यूज़ करना है। तो हमें पहले विल यूज़ करेंगे, फिर It यूज़ करेंगे कि नॉट है तो फिर नॉट, फिर उसके बाद बी। अब कोल्ड है तो ठंडी है तो कोल्ड, और कल है गी मतलब आने वाला कल है तो क्या हो जाएगा टुमारो। ओके, तो इस तरह से क्या हो जाएगा कि कल ठंडी क्यों नहीं होगी, why will it not be क्या कोल्ड टुमारो। उम्मीद करते हैं कि ये आपको सारे एग्जाम्पल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि किस तरह से इन पर हम डब्ल्यू एच क्वेश्चंस का स्ट्रक्चर अप्लाई करके Dummy It का यूज़ कर रहे हैं। किसके लिए, सीज़न के लिए, वेदर के लिए, क्या अगर बताने के लिए, ठीक है, कि अगर किसी वाक्य में मैं सीज़न या वेदर के बारे में बताना हो तो उसे हम कैसे Dummy It की सहायता से यूज़ करेंगे, अगर पूछना हो तो हम कैसे उसे बोलेंगे इंग्लिश में, ये आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं। एक नोट है, आप इस नोटिस को ध्यान से, ध्यान से समझिए। कह रहा है कि but to translate the saying sentences this structure is used. अब देखिए इसमें कहा गया था लास्ट वाली जो पॉइंट थी कि सेइंग सेंटेंस के लिए भी, किसके लिए, सेइंग सेंटेंस के लिए भी, सेइंग सेंटेंस जो होते हैं उनके लिए भी हम Dummy It का यूज़ करते हैं। तो अभी तक हमने जो भी स्ट्रक्चर अप्लाई किया है वो टाइम के लिए था, डेट के लिए था, डे के लिए था, वेदर के लिए था, मंथ के लिए था, ईयर के लिए था, सीज़न के लिए था। लेकिन जो सेइंग है, जो कहे जाने वाले वाक्य हैं, कहावतें हैं, उनके लिए अलग तरह का एक स्ट्रक्चर अप्लाई होता है। वो अगर स्ट्रक्चर जो अभी हमने पढ़ा है अफर्मेटिव के लिए, निगेटिव के लिए, यस नो क्वेश्चन के लिए और डब्ल्यू एच क्वेश्चन के लिए, वो स्ट्रक्चर ना अप्लाई होके कुछ थोड़ा सा जो अलग तरीके का एक स्ट्रक्चर अप्लाई होगा, तो उस स्ट्रक्चर को देखते हैं। बहुत ध्यान से समझिए समझिए इस चीज़ को, क्योंकि ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हम अपने डेली रूटीन में यूज़ करते हैं। तो अब क्या कह रहा है कि सेइंग के लिए हम एक तरह का जो है स्ट्रक्चर अप्लाई करते हैं। वो स्ट्रक्चर क्या है, इस स्ट्रक्चर को ध्यान से समझिए। कह रहा है स्ट्रक्चर्स फॉर सेइंग सेंटेंसेस। अब जो कहा कहे जाने वाले वाक्य हैं या फिर कह सकते हैं कहावतों के लिए कि एक इस तरह का स्ट्रक्चर अप्लाई किया जाता है Dummy It में। क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम It यूज़ करेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, फिर एडजेक्टिव या एडवर्ब यूज़ करेंगे। ठीक है, एक एडजेक्टिव या एडवर्ब, बट ऐसा उस उस सेंटेंस में नहीं था। यहाँ पर हम अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले It यूज़ करेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, फिर एक एडजेक्टिव या फिर एडवर्ब यूज़ करेंगे, या दोनों यूज़ हो सकता है, फिर टू यूज़ करेंगे। रिमेंबर टू यूज़ करेंगे, फिर क्रिया की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे, we one use करेंगे, फिर आप अदर वर्ड यूज़ करेंगे।
ये देखिए, ये आपका अफर्मेटिव सेंटेंस के लिए है। निगेटिव आप बना सकते हैं जस्ट हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट यूज़ करके, ओके। और यस नो क्वेश्चन आप इसको बाहर करके बना सकते हैं, और डब्ल्यू क्वेश्चन, क्वेश्चन वर्ड और हेल्पिंग वर्ब दोनों को बाहर करके आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम फिर से जो है कि आपको affirmative, negative, yes no question और डब्ल्यू एच क्वेश्चन करके सारे सारे स्ट्रक्चर्स को नहीं बताने वाले हैं। तो आप इसी स्ट्रक्चर्स के बेस पे आप निगेटिव भी, यस नो क्वेश्चंस भी और डब्ल्यू एच क्वेश्चंस भी खुद से फॉर्म कर ले कर लेंगे, उम्मीद करते हैं। ये अफर्मेटिव के लिए है, ओके, सिंपल सेंटेंस के लिए जिसमें सकारात्मक भाव होता है। तो एक बार फिर से स्ट्रक्चर को समझिए। पहले हम It यूज़ करेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, एडजेक्टिव या एडवर्ब, उसके बाद टू, फिर बी वन और अदर वर्ड, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है। आइए एग्जाम्पल्स के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। पहले एग्जाम्पल्स को देखते हैं। कहते हैं मरना आसान होता है, है है मतलब इसका यूज़ होना है इसमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में। तो अब इसको पहले हम क्या करेंगे, It यूज़ करेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे। आसान, ये हमारा क्या है, एक एडजेक्टिव, तो हम इसमें पहले इजी यूज़ किए हैं, ठीक है। उसके बाद हमें टू यूज़ करना है, टू हमने यूज़ किया है। फिर क्रिया की फर्स्ट फॉर्म मरना, मरने को इंग्लिश में हम कहते हैं डाई, ठीक है। तो अगर आपको कहना है कि मरना आसान होता है तो आप कहेंगे it is easy to die, या फिर अगर आपको कहना है मरना आसान नहीं होता है, है ना, तो आप कहेंगे it is not easy to die, है ना। किसी से अगर आप प्रश्न पूछ रहे हैं क्या मरना आसान होता है, तो आप बोलेंगे is it, इसी को आप क्या करेंगे, इसी को आप बाहर कर देंगे, is it easy to die. तो इस तरह से आप ढेर सारे सेंटेंस आप सेइंग्स के, कहावतों के बना के बोल सकते हैं, ठीक है। अब आगे का एग्जाम्पल देखिए, जी, जीना बहुत कठिन होता है, तो It is बहुत कठिन, ये आपका एडवर्ब हो गया, ये आप बहुत आपका एडवर्ब हो गया और कठिन आपका एडजेक्टिव हो गया। तो क्या हो गया, It is very hard Jeena to live, okay, it is very hard to live, है ना, जीना बहुत ही कठिन है, it is very hard to live, या जीना कठिन है। तो इस, इस तरह से आप नेगेटिव भी, इंट्रोगेटिव भी, जो आपको जैसा बोलना है वैसा आप बोल सकते हैं। अफर्मेटिव यूज़ करना है तो अफर्मेटिव यूज़ कर सकते हैं, नेगेटिव यूज़ करना है तो आप नेगेटिव यूज़ कर सकते हैं, आपको क्वेश्चंस पूछना है तो आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप और सारे सेंटेंस बोल सकते हैं। आगे कुछ सेंटेंस और देख लेते हैं। तीसरा कह रहा है कि झूठ बोलना पाप होता है, ठीक है। तो पाप हमारा क्या हुआ एक तरह का, यहाँ पे विशेषता बता रहा है। तो क्या हो जाए, It is a sin. पाप की इंग्लिश क्या होती है, sin, to first form tell a lie, झूठ, ओके। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, झूठ बोलना पाप होता है, it is sin to tell a lie, okay. उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे का एग्जाम्पल देखते हैं। अंग्रेजी बोलना आसान नहीं होता है, निगेटिव है।
और लास्ट में क्या है, है है और ये निगेटिव है, तो क्या It is not. Okay, देखिए It is not, आसान की इंग्लिश होती है ईजी, है ना, हमें एडजेक्टिव रखना है तो It is not easy. अब हमें टू लिखना होता है तो टू, अब क्रिया की फर्स्ट फॉर्म स्पीक, बोलना, अब क्या बोलना, इंग्लिश, तो अंग्रेजी, ठीक है। यहाँ पे तो इस तरह से क्या हो जाएगा, अंग्रेजी बोलना क्या है, आसान नहीं होता है, तो आप इस तरह से बोल सकते हैं It is not easy to speak English. Okay, उम्मीद करते हैं कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये आपका Dummy It है और इसको हम किस तरह से यूज़ करते हैं अफर्मेटिव के लिए, नेगेटिव के लिए, येस नो क्वेश्चंस के लिए, और ये सेइंग्स में किस तरह से यूज़ होता है, और ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो उम्मीद करते हैं कि जो हमारी आज की ये वीडियो है आपको पसंद आई होगी, आपके लिए बेनिफिशियल होगी। अगर आई है तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अपने तमाम जो दोस्त हैं उनको शेयर करें। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, और साथ ही साथ ऑल ऑप्शंस को चूज़ कर लें ताकि हमारे जो वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। And thank you so much for being with us. Okay.